नमस्कार आप सभी का आप सभी के अपने चैनल जै गुरुदेव उत्राखंट पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है कामना करते हैं कि आप और आपके परीजन सभी स्वस्थ होंगे इसी कामना के साथ बढ़ते हैं आज के इस अद्बुद करमाग कियर आज का या अद्बुद करमाग बहुत ही प्रभावशाली होने वाला है जो भी अनन्य दर्शक आज के इस करमाग से जुड़े हुए हैं जहाँ जहाँ तक भी आज का या करमाग पहुँच रहा है जो कि अनन्य भक्तों के रिदे में चलने वाले सभी प्रशनों के प्रतिउत्तर महराजी की अद्बूत कृपा से उन्हें प्राप्त हो रहे हैं इसे पूर्णता महराजी का तेज कहा जाए या महराजी की लीला इसमें बिल्कुल भी त्रूती नहीं होगी इसका अर्थ क्या है कि महराज जी जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके रिदे की एक एक बात महराज जी से अवगत है आपके रिदे में कब क्या चल रहा है ये सारी लीलाएं महराज जी पहले ही जान लेते हैं और यही महराज जी का सबसे रहस्मई पहलू भी है आजकल होने वाले चमतकारों में जैसे हमारे बहुत से अनन्य दर्शक अपने अनुभव हमारे साथ साज़ा करते हैं और उन अनुभवों को जानकर उनको सुनकर ऐसा लगता है कि जैसे महराजी प्रत्यक्ष रूप से हर एक अनन्य भक्त की साहतार थेतू कारे रथे कई अनन्य भक्त लिखते हैं कि जैसे ही हमारे रिदय में कोई प्रश्ण चल रहा होता है कोई मन्शा हमारी प्रभावी हो रही होती है उस मन्शा के अनुरूप यदि हम कोई प्रश्ण पूछना चाते हैं तो ये महराजी की लीला से संभव हो पा रहा है कि इस चैनल के माध् दर्शेकों के साथ हो रहा है इसे पूर्णत यदि महराजी की लीला कहा जाए तो ये पूरी तरह से सत्य होगा ऐसा इसलिए भी है क्योंकि महराजी अपने अनन्य भक्तों से दूर रहे ही नहीं सकते हैं अगर आप तक भी ये क्रमाक पहुँच रहा है तो आज के क्रमाक में आपके भी बहुत सारे प्रश्णों के प्रतियुत्तर आपको मिल जाएंगे महराजी कहते हैं कि हम हर एक अनन्य भक्त के रिदे की बात जानते हैं उस अनन्य भक्त को किस समय कब और किस स्वरूप में और कितना प्रदान करना है ये केवल मैं जानता हूं क्योंकि महराजी गुरूं के महागरू हैं तो आप सोचिए कि यदि आप महराजी के अनन्य भक्त हैं तो आप कितने बड़ भागी हैं कि ऐसे अनन्य गुरू का साथ आपको मिला है यदि महराजी के साने दिमें आने के बाद भी आपका भागी परिवर्टित नहीं हुआ तो आप ये समझ इसमें कोई ना कोई किसी ना किसी प्रकार की विसिष्ट लीला का अवलोकन कर रहे हैं आपके जीवन में कुछ ऐसा अवश्य घटित होने वाला है जो आपके जीवन को पूरी तरह से परिवर्टित कर देगा अभी तक यदि महराजी के साने दिसे यदि आप अनभिग्य है आप यह नहीं जानते थे कि महराजी कौन हैं महराजी की लीलाएं क्या हैं इससे पहले यदि आपने महराजी का नाम तक नहीं सुना था और आज समय ऐसा आपके जीवन में आया है कि चारों और महराजी की लीलाओं का व्याख्यान महराजी के छवी चित्रों के दर्शन महर महराजी के धाँवें जाने की योजना बना रहे हैं ये सब खुछ महराजी के प्रताब से हूं ये आपको लगग घर क्रमाक में मैं अबस्य बताता हूं कि आपके जीवन में महराजी के प्रवेश करने मात्र से छी इतनी सारी प्रवेश्व coronavirus इन में से शत्र प्रतिशत चीजें शत्र प्रतिशत विचार महराजी के मार्ग दर्शन से आपको प्राप्थ हो रहे हैं यूं माली जी कि बुद्धी तो आपकी है लेकिन उसमें विचार महराजी भेज रहे हैं क्या ये किसी चमतकार से कम है और यदि आपको इस बात पर वि अनुभव आप कर पा रहे हैं क्या इससे पहले आपके जीवन में ऐसा कभी कुछ हो पाया है और आपको इसका प्रतिवत्तर मिल जाएगा कि यह जो अनुभव हैं यह बहुत अभूत पूर्व हैं इससे पहले ऐसा कुछ मेरे जीवन में घटित नहीं हुआ था यह महराज जी के द्वारा ही आपको शांती प्रदान की गई है और इसी शांती में आपकी समरिद्धी छेपी हुई है इस बात को रेखांकित कर लीजेगा क्योंकि जितने भी अनने दर्शकों तक आज का यह क्रमाक पहुँच रहा है प्रतक्ष रूप से आपका महराजी के प्रति प्रे अगर आप यह सोचते हैं कि मैं महराजी की कथाएं सुन रहा हूं यह महराजी के अनुभव मैं सुन रहा हूं तो आप यहां पर शत प्रति शत गलत हैं आप तुरूटी मान हैं क्योंकि यह आपकी मर्जी से नहीं हो रहा यह महराजी के अनुभव आपको पुकार रहे हैं ये महराजी का सानिद्य आपको पुकार रहा है, ये महराजी की मर्जी है, कि आपके भागे को अब परिवर्टित करने का समय आ गया है, ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है, और सबसे बड़ी चमतकारिक बात ये है, कि एक क्रमा कर ना जाने कितने असंक्य भक्तों के जीवन में जाकर उन्हें इस बात के लिए विश्वास दिला रहा है, कि तु अकेला नहीं है, तेरे साथ मैं हूँ, और ये जो मैं शब्द है, ये महराजी के लिए प्रयुक्त हो रहा है, और पूनत ये महागुरूं के महागुरूं आपको बताना चाते हैं, कि इस मार्ग पर जिस पर तू चल पड़ा है, जिस मार्ग पर तू अपनी मनजिल की तलाश कर रहा है, उस मार्ग पर कुछ ही दूर पर मैं खड़ा हूँ, जो तेरा हाथ थाम कर तुझे तेरी उस मनजिल तक अवश्य ले कर जाओंगा, ये महाराजी की ही विद्या है, ये महाराजी के ही अनुभव हैं, ये महाराजी की ही इच्छा है, जो चाहते हैं कि अब तेरे जीवन में जो कष्ट हैं, जो तेरे जीवन की परिशानिया है उसमें तो अकेला नहीं है तेरे जीवन की उस कठोर से कठोर परिक्षा के घड़ी से तुझे उभार कर जीवन के उस मोड पर अवश्य लाकर खड़ा करूंगा जहां पर तुने सोचा है कि तुझे पहुँचना है ये महराजी के शब्द ह का एक सागर सा लहरा रहा है यह सिर्फ आपके लिए हैं यह महराजी के इच्छाएं हैं जो चाहती हैं कि जितना प्रेम आप महराजी से करते हैं उससे कही गुना प्रेम महराजी के रिदे में आपके लिए छिपा हुआ है इसलिए स्वयम को आप अकेला मत समझे स्वयम को पिल्कुल भी ऐसा मत जान पड़िये कि जीवन के किस मोड पर लाकर मैं खड़ा हो गया हूँ, ये आपके लिए नहीं है, जीवन में आपको कुछ और करना है, जो सब कुछ आपने अपने जीवन के लिए सोचा है, उससे कही ज्यादा आपको मिलने वाला है, ऐसा महराजी के स सब कुछ सोचा समझा नहीं होता, प्रयास करने पर भी वो नहीं मिलता, जिसके अपक्षाएं आप कर रहे थे या जिसके लिए एक मात्र पात्र आप ही थे, अगर वो आपको नहीं मिला है, तो इसका आश्य केवल एक ही बन पड़ता है, जो कि पूरे माइने में सही होता है कि आपके लिए कुछ और नियोजित किया गया है, और ये नियोजिन करने वाले कोई और नहीं परम पिता परमेश्वर महराजी हैं, वो सब कुछ आपको प्रदान करना चाते हैं, बस इससे पहले वह चाते हैं कि जीवन के सही मायने पहले आप सीख लें, और एक गुरू ए अपने भक्त से कुछ अपेक्षाएं रखता है, तो इसलिए जो चीज आप चाहते हैं, यदि आज वो आपको नहीं मिल पा रही है, इसका आश यही है कि आपके गुरू की अपेक्षाएं आपसे बहुत बड़ी हैं, और जिस दिन वो आपको इसके लिए तयार कर देंगे, तो अपेक्षा कृत कारियों से भी ज्यादा आशातीत सफलता आपको अवश्य मिलेगी, ऐसा पूर्ण तर सकत है, क्योंकि महराजी के साने दिमें आने के बाद असंभव भी संभव हो जाता है, महराजी इस विधान को ही परिवर्तित कर देते हैं, इसलिए महराजी के अनन बहुत प्रेम करते हैं, तो ये था आज का अदबुत क्रमाक आशा करते हैं, आज के इस क्रमाक से आप सभी को बहुत ही सुनेह प्राप्त हुआ होगा, और महराजी के इस प्रेम के सागर में आप सभी बहुत ही अच्छे अनुभूतियां कर पा रहे होंगे, इसी कामने के स अद्विदा लेते हैं मिलते हैं लेकर मार्क में तब तक के लिए जय श्री राम जय गुरुदेव जय उत्राखन